Alright, uh, next question. Question says a particle is going in a spiral path as shown in the figure with constant speed. तो आपका स्पाइरल पाथ है और स्पीड आपकी constant है। हमारे चार ऑप्शन है, velocity of the particle is constant, acceleration of the particle is constant, एक magnitude of acceleration is constant, या फिर magnitude of acceleration is decreasing continuously. Now ये क्योंकि आपका स्पाइरल पाथ है तो स्पाइरल पाथ को ऐसे समझना जैसे, अ, ये आपकी स्प्रिंग है, ठीक है, I am sure you can see this spring. तो इस स्प्रिंग पे अगर आप इधर से देखोगे तो सर्कुलर मोशन हो रहा है, लेकिन जो पार्टिकल ऐसे सर्कुलर मोशन कर रहा है, मान लीजिए उसका इस डायरेक्शन में एक फोर्स और लगा हुआ है, तो वो पार्टिकल यहाँ पे तो आपका स्प्रे-, ऐसे सर्कुलर मोशन करते देखेगा, बट इस वजह से, इस डायरेक्शन में फोर्स की वजह से वो एक्चुअली ऐसे घूमता हुआ जाएगा। इसको अगर डेमोन्स्ट्रेट करें तो कोई सर्कुलर पार्टिकल ऐसे घूम रहा है और इस डायरेक्शन में या इस डायरेक्शन में अगर कोई फोर्स है, तो इस डायरेक्शन में अगर फोर्स है तो उसकी वजह से सर्कुलर मोशन के साथ साथ वो ऐसे भी आपका स्पाइरल मोशन करेगा। तो इस सिनेरियो में सर्कुलर मोशन करवाने के लिए आपका सेंट्रीपिटल फोर्स जिम्मेदार, और उसकी पिच के लिए इसको दो स्पाइरल जो होते हैं ये आपके, आ, ऐसे जो गैप होते हैं इसको पिच बोलते हैं। इसको आप MEC के चैप्टर में और डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये जो आपकी पिच है, तो इस पिच के लिए जो उधर धक्का दे रहा है उसके लिए आपका एक कोई इधर और फोर्स लग रहा होगा, इधर कोई acceleration होगा, वो जिम्मेदार, और सर्कुलर मोशन करवाने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स जिम्मेदार। नाउ अपने चार ऑप्शन देखिए, velocity of particle is constant. Now ये आपका ऑप्शन कतई सही नहीं होगा, बिकॉज सर्कुलर मोशन में velocity being a vector quantity, direction उसकी चेंज होती है, तो हम कभी नहीं कहते वेलोसिटी constant होएगी। सेकंड कहता है acceleration of the particle is constant. Now ये acceleration constant नहीं होएगा, सेंट्रीपिटल acceleration हमेशा आपका सेंटर की तरफ लग रहा होता है, और साथ के साथ एक एडिशनल ये इस डायरेक्शन में भी, अच्छा क्योंकि यहाँ पे आपकी पिच जो है इस डायग्राम में जो बना हुआ है, तो ये दोनों पिच क्योंकि constant है तो इस वजह से इधर लगने वाला जो आपका इधर वेलोसिटी है लेकिन acceleration नहीं है। acceleration होता है तो पिच आपकी स्पाइरल, अ, की पिच बढ़ती चली जाती, बट दोनों के इसमें हम देख सकते हैं ग्राफ में जो दिया हुआ ये और ये पिच की वैल्यू सेम है, तो इस डायरेक्शन में वेलोसिटी है, acceleration नहीं है, तो acceleration भी जो है आपका सेंट्रीपिटल ही होगा और वो आपको आपकी डायरेक्शन चेंज करता है। Now magnitude of acceleration constant, ये आपकी बात ट्रू हो जाएगी। मैग्नीट्यूड आपका सेंटर की तरफ लग रहा है बट मैग्नीट्यूड की value M R omega square या M V square by R ही होगी, उसकी वैल्यू आपकी फिक्स रहेगी। चौथा ऑप्शन है magnitude of acceleration is decreasing. Now ये ऑप्शन सही नहीं है, तो ऑप्शन 3 जो है आपका, uh, that will be the right choice for this particular question.